और एक तूझे के क्या? एक तूझे के दिल में अपना घर बनाना है और देवेतर ग्रोजी क्या? एक तूझे के दिल में अपना घर बनाना है तेरी खातिर सभी हदों से गुजर जाना है क्या? तुझे से लिपटा रहूंगा बनके कंगना तेरा है और राजेतर भुबाजी चांदुत्ता रोमिंग आप सुनियागा बगवान रामको देखा रावण ने? तू कहता है कि तू परमात्मा है अगर तू परमात्मा है तो परमात्मा होकर तू मुझे एक बाण से मार देता तू ने क्या किया बाण 31 क्या हो बाण 31 चलाने की जरुरते क्या थी लक्षमन से का एय लक्षमन तू कहता है कि तू से सबतारी है और अगर तू से सबतारी है स्लोचना तेरी बेटी लगी और सुन तू ने उने बेटी के साथ क्या किया बेटी को बिधबा बिधबा क्या हो बेटी को बिधबा बनाने की जरुरते क्या थी बात आ गई हनुमान से, हनुमान जी से का ये हनुमान, तू कहता है कि तू रुद्र का अवतारी ये शंकर का अवतारी है और अगर तू शंकर का अवतारी है तो शंकर ने लगका मुझे दान में दी थी, तूने क्या किया? होदान की चीज जलाने की जरूरत क्या थी बात आ गई विभी संसे विभी संसे का ए विभी संसे तू कहता है कि तू मेरा छोटा भाई है अरे मुझे तो तुझे भाई कहने में भी सर्माती है तूने तो व्यों कर्म कर दिया जो दुश्मन भी दुश्मन के साथ ना करता तूने क्या किया ना भी में अबरत बताने की जरूरत क्या थी और सुनियागा अच्छा आपका जोर लगा रहेंगी सेंवे नेकने हां बाबा साम अब बात आ रहे है योगे नर्वाईया हां पीछे को मत खिसको अब बात आ रहे है सुनियागा भगवान राम थेरे रावार्ण तूने क्या कहां उससे की बान एक अटीश चलाने की जरू जनक की जाई क्या और इसी बीच ये सारुब्रे का फुस्कार बड़े भाई योगे नजी दे रहें गार ओली डिवासी बार बार मैं आशिर्वान की कामना करूंगी भया जी जनक की जाई जानिक की जो मेरी प्यारी थी गोर से ओ गोर से सोचोंगो बेटी भी तुम्हारी थी हो बार से साचोंगो बेटी लेकर अब राबर से कह रहें भगमर नाम सुख अपनी बेटी का चुराने की जरूरत क्या थी क्या हो बेबजा बात बढ़ाने की जरूरत क्या थी हो बेबजा बात अब सुनियागा अब लच्मन से कहा था कि बेटी को बिदबा बनाने की जरूरत क्या थी लच्मन जी कह रहें आपने मुझसे सही कहा स्लोचना मेरी बेटी लगती है लेकर सुनिये मैं था ससुरतो मेगनाज का में ससुर लगा उसने मेरे साथ क्या क्या और मैंने क्या किया मैं था ससुरतो दामाद जी हमारे थे बाड़ युद इस थल में दामाद के करारे थे बाड़ युद इस थल में दामाद के लेकर सुनिये सक्ती स सुर्प दलाने की जरूरत क्या थी बेबजा बात बढ़ाने की जरूरत क्या थी बात आ गई हन्वान जी से हन्वान जी से का ए हन्वान तूने लंका दान में दी और तूने मुझे सवाल कर लिया की दान की चीज जरूरत क्या थी अब हन्वान जी कह रहे एक सुन रावर मैं बताता हूँ जानते तुम थे में रूद्र कावता अरी हूँ और बार्बाती पूछ मैं और में राम भुजा आरी हूँ और बार्बाती पूछ मैं और में लेकें पूठ मी आंक लगा नेकी जरूरत क्या थी बेबजा बात बढ़ाने ली जरूरत क्या थी शमे के अनुशार अन्ते बोला रे अब विशन केरो सोन बढ़े भाई थे क्या हो बढ़े भाई थे तो मैंने पीप्या अर्किया हो मार कर लात मुझे लंगा से युद्या अकुद्या भाई पर लात जमाने की जरूरत क्या थी बेबजा बात बढ़ाने की जरूरत क्या थी लेकिन आज हमारे लिए बना गौरव का दिन युग शनातनियों के लिए बना गौरव का दिन ऐसा माना जा रहा है युग शनातन बापिशा चुका है त्रेता युग बापिशा चुका है अव इध्या नगरी जैसे आज हमारी गालोली नगरी सज्रही है सभी राज्यों से सभी प्रांतों से कुछ कलांकार बंदू यू करमा ने हिंदूस्तान ने आज इतिहास में नाम दर्ज कर दिया हिंदूस्तान में ही नहीं बाबा साम विश्व के अन्दार ये आज का दिन श्रॉंड अक्षणों में जड़े तो हो चुका है वर्डे तो हो चुका है लेकिन आज सुनिए उस अयोध्या नगरी में हो क्या रहे हनुआन जी की अलग मूर्ती है राम लला की अलग मूर्ती ह लेकिन हनुआन जी क्या करें तो या अरे तेरे जैसा तेरे जैसा राम भक्त कोई हुआ ना होगा मत बाला बाला और एक जरासी बात कभी थी बीजी एक जरासी बात कभी थी और बस से नाते राम दिखा डाला तेरे जैसा राम भक्त करी और बेवतनल गुरू जी आज बड़ी पपय आयोध्या सज रही और आयोध्या कैसी सज रही है आज अमध में सोभा लग रही तीन लोक से न्यारी है अरे आज अमध में सोभा लग रही तीन लोक से न्यारी है और पांसो बरस के यूँके में त्रेतना युग में तो चोदे बरस में राम जी बरवां से काट के नहीं हो ध्याम पहुचगे लेकिन आज अरे पांसो बरस के बाद हो रही प्राण प्रतिष्ठां की तैयारी है हनुमा जी के मत पूछो आज हनुमा जी क्या करे हनुमा जी क्या करे हनुमा जी लग की मत पूछा पूछा अरे धूमु रहा एम मत बाला अरे त्यरे जैसा राम भक्त कोई हुआ नहो गा मत बाला कर अरे भक्त को बाला